Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने MCQ on general intelligence for Assam direct recruitment exam 2023 के लिए लेके आया हूँ। सो आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखना और देखिए ये सेकंड पार्ट है। सो पहले पार्ट में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन से लेके टेन तक डिस्कस किया, वो देख लेना आप लोग। और ये सब क्वेश्चन हम लोग online classes में लास्ट लास्ट नाइट किया था। सो, वैसे ही आ, और भी क्वेश्चन करेंगे हम लोग और पूरा एकदम सिस्टमेटिक वे में करेंगे। सो, आप लोग अगर online class ज्वाइन करना चाहते हैं तो आ, सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा मंथली फ़ीस। देखिए वन मंथ का एडवांस फीस टू हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। आ, पहले ही थ्रू यूपीआई यानी phonepe, gpay या paytm से nine one zero one four six seven six five three इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना। मेरा watsapp नंबर है nine one zero one four six seven six five three, ताकि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर सकूँ। सो देखिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज डिस्कस करेंगे नंबर इलेवन। सो देखिए number eleven, what will come in the place of question mark. So कौन सा क्वेश्चन मार्क पे आएगा? देखिए one nine twenty five forty nine question mark one twenty one. So एक बार चेक कर लो आप लोग वीडियो को पॉज करके। सो देखिए forty eight eighty one ninety nine nine. So देखिए जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी एट्टी वन। सो कैसे हुआ देखो, वन स्क्वायर क्या है वन, उसके बाद एक पायदान छोड़ के कैसे जो ऑड नंबर है थ्री, थ्री स्क्वायर कितना होता है नाइन, उसके बाद फोर छोड़ के हम लोग फाइव यानी ऑड, फाइव स्क्वायर कितना होता है फाइव स्क्वायर होगा ट्वेंटी फाइव, उसके बाद सेवन स्क्वायर फोर्टी नाइन, वैसे ही नाइन स्क्वायर एट्टी वन और इलेवन स्क्वायर क्या हुआ वन ट्वेंटी वन। सो ऐसे ही गया ये series. Question number twelve, twenty six one twenty five, उसके बाद देखो थर्टी सेवन क्या होगा। सो ये दोनों का रिलेशन देख लो आप लोग, ट्वेंटी सिक्स और वन ट्वेंटी फाइव का। सो देखिए कैसा हुआ, फाइव स्क्वायर प्लस वन यानी फाइव स्क्वायर प्लस वन कितना होता है five square twenty five plus one twenty six, उसके बाद फाइव क्यूब यानी वन ट्वेंटी फाइव। वैसे ही सिक्स स्क्वायर प्लस वन कितना होता है थर्टी सेवन, उसके बाद सिक्स क्यूब कितना होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन। सो चेक कर लेना आप लोग। सो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी two one six. Question number thirteen, seven fifty six nine कितना होगा। सो देखिए आप लोग रिलेशन निकाल लो कैसे भी करके, लेकिन सही रिलेशन आना चाहिए। सो देखिए एट्टी नाइन्टी हंड्रेड सेवेंटी। सो ये कैसे गए देखो सेवन, उसके बाद सामने वाला सेवन एट, सेवन एट जा कितना होता है फिफ्टी सिक्स, उसके बाद नाइन के अगले पायदान पे क्या है टेन, नाइन टेन जा नाइन्टी होगा, ठीक है। Next question, question number fourteen, close D N R W G open क्या होगा। सो देखिए पहले वाला रिलेशन देख लो आप लोग, सी डी ऐसे गया, उसके बाद एल एम एक एक पायदान छोड़ के एन आया, उसके बाद देखो ओ पी क्यू दो पायदान छोड़ के उसके बाद आर आया। सो वैसे ही जाएगा। सो देखिए ओ के बाद क्या होगा ओ पी। सो देखिए इधर ए और बी उसमें पी है, बाकी दोनों आप लोग एलिमिनेट कर देना पी। उसके बाद देखो पी के बाद क्यू आर मतलब आर दोनों में है, उसके बाद E F G H, so H होगा। सो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी P R H R.
Next question, question number 15. Introducing a girl, Ankit says, she is the sister of the son of my mother's sister. How is Ankit related to that girl? So देखिए नीस, डॉटर, उसके बाद देखिए सिस्टर कजिन। सो कैसे होगा? सो देखो she is the sister of the son of my mother sister, मतलब मेरे माँ के सिस्टर मतलब मेरे मौसी, आ, मौसी के मतलब क्या होता है, आ, मौसी के बेटे के बहन यानी कजिन होगा। सो देखो अंकित उस लड़की का मतलब कह सकते हैं वो लड़की अंकित का कजिन है। सो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। देखो question number 16, if Aman 4, Aman पे देखो 4, शिवम 6, साइंस 7। सो इसमें लेटर देखो अमन में 4 है, शिवम में 6, साइंस पे 7, देन भीम पे कितना होगा 4। सो एकदम इजी है। सो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी 4। क्वेश्चन नंबर 17, 6 35 7 कितना होगा? सो देखो 6 स्क्वायर कितना होता है 36 माइनस 1, 7 स्क्वायर 49 माइनस 1 कितना होगा 48। सो ऑप्शन ए करेक्ट है। Question number 18, dog rabies, dog के बाइट के बाद क्या होता है? अगर कोई डॉग मतलब इंजेक्शन फुल्ली इंजेक्टेड नहीं हो तो कह सकते हो वो उसका काटने से रेबीज हो जाएगा। उसके बाद मॉस्किटो के काटने से क्या होता है? सो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी malaria. Question number 19, number अमरी गोस्ट क्या होगा? देखो सो देखो एन यू पहले क्या हुआ यू एन, सो वैसे ही देख लो जी एच जी, सो एच जी किसमें सी और डी में। उसके बाद देखो बी एम यानी पहले एम बी से बी एम पहले आया, सो क्या होगा देखो एस ओ, एस ओ कहाँ पे है? सो ऑप्शन डी करेक्ट है, H G S O T. Question number 20, sty pig byre क्या होगा? स्टाई मतलब क्या है? जहाँ पे पिग का रेस्टिंग प्लेस है स्टाई, और बायर काउ का resting place. So option B is the correct answer. So आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। Thank you.